नमो नमः बाला। स्वागतं भवतां समेषाम् अस्याम् आभासीय कक्षायां। प्यारे बच्चों, आप सबका इस कक्षा में स्वागत है और आज हम पढ़ने जा रहे हैं भोज की कहानी। राजा भोज का नाम तो आपने सुना ही होगा और राजा भोज के बारे में कुछ जानते भी होंगे। तो उसी राजा भोज को जो उनका राज्य मिला, कैसे मिला, इसके बारे में हम बात करेंगे। और इस कथा का आधार है भोज प्रबंध। और भोज प्रबंध के लेखक कौन हैं? महाकवि बल्लाल सेन इसके लेखक हैं। प्यारे बच्चों, इस कथा के माध्यम से आप जानेंगे कि राजनीति में जो कदाचार है वह आज का ही सच नहीं है, यह सच प्राचीन काल में भी था और महाभारत इसका ताज़ा तर, ताज़ा तरीन उदाहरण है। और इस कथा में भी आप यही देखेंगे कि एक चाचा राज्य के लिए अपने भतीजे को मरवाने की साजिश रचता है, लेकिन उसके मंत्री बहुत ही दूरदर्शी थे और इसके कारण उन्होंने भोज की जान बचाई है। यह इस कथा का संक्षिप्त परिचय है। आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं इस पाठ का क्या उद्देश्य है, इस पाठ के चयन का उद्देश्य क्या हो सकता है। तो कथा के माध्यम से आपका मनोरंजन तो हो ही, साथ ही साथ इस कथा का जो प्रेष्य संदेश है उसका आधान भी हो आपके अंदर, यह इस कथा का उद्देश्य है। वैसी स्थिति में आप क्या करते? अगर वैसी परिस्थिति वैसी आपके समक्ष आ जाती तो आपका जो आलोचनात्मक चिंतन कौशल है वह विकसित हो, यह भी इस कथा का उद्देश्य है। उचित और अनुचित का ज्ञान हो आपके अंदर, यह भी इस कथा का उद्देश्य है। और गद्य पाठ के माध्यम से आपको गद्य पढ़ना आए, वाचन करना आए, गद्य लिखना आए और उस पर आधारित प्रश्नों के आप उत्तर कर सकें, यह भी इस कथा का उद्देश्य है। राजनीति में कदाचार है, लेकिन उस कदाचार से बचने का जो उपाय है उस पर भी हमें दृष्टि डालनी है। यह इस यह भी इस कथा का एक सामान्य उद्देश्य है। और जो दुर्गुण हैं हमेशा ही दुर्गुण होते हैं। लोभ है, ईर्ष्या है, वैमनस्य है आदि अवगुण को दूर करके हमारे अंदर नैतिकता और मानवीय मूल्यों का विकास हो, यह भी इस कथा का उद्देश्य है। और कथा में एक श्लोक है जो कालजयी श्लोक है। उस श्लोक के माध्यम से संसार की नश्वरता का संदेश दिया गया है और स्वार्थ पर परमार्थ की विजय की प्रेरणा दी गई है। कथा के बाद, कथा का आनंद लेने के बाद उसमें आए हुए व्याकरणिक बिंदुओं पर से भी आप परिचित हो सकें, संधियुक्त पदों को जान सकें, क्रियापदों से परिचित हो सकें, यह भी इस कथा का उद्देश्य है। तो प्यारे बच्चों, अब आ जाते हैं मूल पाठ की ओर। और मूल पाठ पर जब हम बात करेंगे तो फिर यहाँ भी हम बात करेंगे चार स्तरों पे।
एक तो आप कथा का पठन कर सकें बहुत अच्छी तरह से, इसके लिए जो संयुक्त पद हैं, जो संधियुक्त पद हैं, जो बड़े-बड़े पद हैं, उनके उच्चारण का कौशल आपके अंदर विकसित हो, इस पर भी बात करेंगे। इसमें जो अपरिचित शब्द हैं उसका अर्थ भी आपको आप जान सकें, यह इसका दूसरा स्तर होगा। तीसरे स्तर पर हम इसके हिंदी अनुवाद की बात करेंगे और चौथे स्तर पर हम व्याकरणिक बिंदुओं की बात करेंगे। तो पहले देख लेते हैं कथा की शुरुआत कहाँ से होती है। पुरा धारा राज्ये सिंधुल संज्ञो राजा चिरं प्रजाः पर्यपालयत्। तस्य वार्धक्ये भोज इति पुत्रः समजनि। स यदा पंचवार्षिकः तदा पिता ह्यात्मनो जरां ज्ञात्वा मुख्यामात्यानाहूयानुजं मुञ्जं महाबलमालोक्य पुत्रं च बालं संवीक्ष्य विचारयामास। प्यारे बच्चों, आपको मुझे लगता है कि यह वाचन सुनकर के लगा होगा कि बहुत बड़े-बड़े शब्द हैं। अब आइए उन बड़े-बड़े शब्दों को हम छोटा-छोटा कर लेते हैं और उसके अर्थों पर विवेचना करते हैं। पुरा तो आप जानते ही हैं, पुरा इति पदस्य कः अर्थः भवति? प्राचीन काले, प्राचीन काल में। कुत्र? धारा राज्ये, राज्य से नाम किमासीत्? धारा। धारा राज्य में कः आसीत्? सिंधुल संज्ञः राजा। सिंधुल जिसकी संज्ञा थी, संज्ञा क्या होता है? नाम। तो जिसका नाम सिंधुल था, ऐसा राजा चिरम बहुत दिनों तक, लंबे अरसे तक प्रजाः पर्यपालयत, प्रजा का पालन किया। प्यारे बच्चों, जब इसका अर्थ आप समझते हैं तो छोटे-छोटे प्रश्न खुद से पूछिए। जैसे इसमें है कि कहाँ पर, पुरा कुत्र धारा राज्य, कहा सिंधुल संज्ञा, सिंधुल संज्ञा, सिंधुलः कः आसीत्? राजा आसीत्। सः कति दिनं यावत् प्रजाः पर्यपालयत्? चिरं प्रजाः पर्यपालयत्। सः काः पर्यपालयत्? तो प्रजाः पर्यपालयत्। इस तरह से प्रश्न अगर आप स्वयं से पूछेंगे तो आपको लगेगा कि यह पाठ मुझे समझ में आ गया। तस्य उसके वार्धक्य, जब थोड़ी सी प्रौढ़ावस्था पार होने को हो गई, वार्धक्य बुढ़ापा सा आने लगा, तब भोज इति पुत्रः समजनि, भोज नाम का पुत्र उत्पन्न हुआ। जनि प्रादुर्भावे होता है, जनि अर्थात उत्पन्न होना, लुंग लकार है, तो भोज नामक पुत्र उत्पन्न हुआ। तो सह यदा पंचवार्षिकः, वह जब पांच वर्ष का था, वह कौन? सह कः? भोजः। जब वह पांच वर्ष का था, तदा तब पिता, पिता ने ही आत्मनो जराम ज्ञात्वा, अपनी जरा को जान करके, आते हुए बुढ़ापे को के बारे में जान करके उन्होंने क्या किया? मुख्य अमात्य को बुलाया। मुख्य जो उनके अमात्य थे, अमात्य का अर्थ होता है मंत्री, तो मुख्यमंत्री को बुला करके आहूय इति पदस्य अर्थः भवति उनको बुला करके अनुजम मुंजम। अब मुंज कौन था? राजा का छोटा भाई था। उस अनुज मुंज को महाबलम आलोक्य, अत्यंत बलशाली देख करके पुत्रम च बालम संवीक्ष। और पुत्र तो बहुत ही छोटा था, पांच ही वर्ष का था। बालक देख करके विचारयामास। अब उनके मन में एक विचार आया। क्या विचार आया? और यह विचार उन्होंने अपने मंत्रियों के साथ किया। यद्यहम, यदि अहम, यदि मैं राज्य लक्ष्मी भार धारण समर्थम, राज्य की लक्ष्मी के भार को धारण करने में समर्थ, बड़ा शब्द है लेकिन आप अलग-अलग कर लीजिए। राज्य लक्ष्मी, राज की, राजा की लक्ष्मी, लक्ष्मी यानी धन वैभव, भार क्या होता है? उसका बोझ, उसको धारण करने में, उसे निभाने में समर्थ कौन? सहोदरम। सहोदर था, छोटा भाई था। सहोदर किसको कहते हैं? एक माँ के जो बच्चे होते हैं उन्हें सहोदर कहते हैं। सहोदरम अपहाय, सहोदर को छोड़ करके, छोटे भाई को छोड़ करके राज्यम पुत्राय प्रयच्छामि, अगर मैं राज्य पुत्र को देता हूँ तदा लोकापवादः, तो क्या होगा? लोकापवाद होगा। लोग क्या कहेंगे? वैसे तो परंपरा है कि राजा का बेटा राजा हुआ करता था, लेकिन राजा का बेटा पांच वर्ष का था और राजा का जो अनुज था, छोटा भाई था, जवान भी था और हर तरह से सक्षम भी था। ऐसी स्थिति में अगर बेटे को राज्य दिया जाता है तो लोग क्या कहेंगे कि राजा कितना लालची है। लेकिन अगर वो राज्य नहीं, अगर राज देता है तो यह भी संभावना है कि अथवा बालम में पुत्रम, अथवा मेरा जो पुत्र है बालक है, छोटा है, मुंजो, मुंज कौन था? राजा का छोटा भाई था। राज्य लोभात, राज्य के लोभ से, विषादिना, विष आदि के द्वारा, जहर आदि के द्वारा मारयिष्यति, मार भी तो सकता है। राज्याभिषेक करने से क्या होगा, वह तो बहुत छोटा है। तदा दत्तम अपि राज्यम वृथा, तो मैं अगर बेटे को राज्य देता भी हूँ तो वह व्यर्थ हो गया। अब दोनों स्थिति में क्या हो रहा है? या तो पुत्र हानि है, बेटा तो मर ही रहा है, और पुत्र के हानि के होने से यानी बेटे के मरने से क्या हो रहा है? वंशोच्छेदः, वंश का उच्छेद हो जाता है, वंश में कोई नहीं रहेगा। इति विचार्य, ऐसा सोच करके राज्यम मुंजाय दत्वा, राज्य किसको दिया? मुंज को दिया, यानी छोटे भाई को दिया। लेकिन क्या कहते हुए? तदुत संगे भोजमात्मानं मुमोच, उसके उत्संग में, उत्संग कहते हैं गोद को, क्रोड़ को, उसके उत्संग में, उसकी गोद में अपने भोज को दे दिया।
अब क्या हुआ? बहुत जल्द राजा का देहांत भी हो गया। ततः क्रमात्, तब क्रम से यानी कुछ दिनों के बाद पाँच वर्ष का बच्चा किशोर हो गया है, तब राजनि दिवंगते, राजा के दिवंगत हो जाने पर अर्थात मर जाने पर, अब पूरी के पूरी जो राज्य संपत्ति है किसके पास चली गई? मुंज के पास। तो संप्राप्त राज्य संपत्तिर मुंजो, संप्राप्ता राज्य संपत्ति येन सह संप्राप्त राज्य संपत्ति, प्राप्त कर ली है राज्य की संपत्ति जिसने, वैसे मुंज ने अर्थात राजा के अनुज ने, छोटे भाई ने, मुख्यामात्यम, मुख्य जो अमात्य था उसका, वह बुद्धि सागर नाम का व्यक्ति था और वह बिल्कुल ही वफादार था, तो उसके सामने तो कोई गड़बड़ कर नहीं सकता था। तो बुद्धि सागर नामानम, बुद्धि सागर नाम के मंत्री को व्यापार मुद्रया दूरीकृत्य, व्यापार के बहाने से अर्थात वाणिज्य के बहाने से दूरीकृत्य, उसको दूर भेज दिया। ये नहीं कहा कि मैं तुम्हें हटा रहा हूँ, अच्छा व्यापार के लिए आप उस स्थान को देखिए, ऐसे बहाने से दूरीकृत्य, दूर करके तत्पदे अन्यम नियोजयामास, उसके पद पर अन्य को नियुक्त कर लिया। अब अन्य को जिसको नियुक्त किया गया होगा, निस्संदेह हुआ क्या होगा? मुंज के पक्ष का व्यक्ति होगा। अन्यम नियोजयामास, अन्य को दूसरे को नियोजित कर लिया, नियुक्त कर लिया। अथ अब क्या हुआ? कदाचन सभायाम, एक बार कदाचन होता है कभी भी, कदा में जब चन लग जाता है, चन चित आदि जब अव्यय लग जाते हैं तब उसका अर्थ अनिश्चित हो जाता है। तो किसी समय सभायाम, सभा में क्या हुआ? ज्योतिष शास्त्र पारंगत। ज्योतिष शास्त्र किसको कहते हैं? ज्योतिष शास्त्र ग्रहों और नक्षत्रों का जो ज्ञान होता है उसको ज्योतिष शास्त्र कहते हैं। तो ज्योतिष शास्त्र में पारंगत अर्थात बहुत ही कुशल कश्चन ब्राह्मण समागम्य, कोई ब्राह्मण आया और राजानम आह, राजा को कहा। बच्चों यहाँ मैं एक शब्द पर फिर से वापस आना चाहूंगी। उस समय जिस समय की यह कथा है उस समय जाति आधारित कोई वर्गीकरण नहीं होता था। जो पढ़ने पढ़ाने वाला व्यक्ति होता था वही ब्राह्मण होता था और जो अन्य काम करते थे उनका अन्य नाम से वर्गीकरण हुआ करता था। तो यह जो ब्राह्मण था वह ज्योतिष शास्त्र में पारंगत था। वह आया और उसने राजानम आह, राजा को कहा। आह किम भवति? अकथयत, कहा। क्या कहा? देव श्रीमन, देव शब्द बच्चों शिष्टाचार बोधक शब्द है, इसको ध्यान कर लीजिए।
श्रीमन लोकाः माम सर्वज्ञम कथयन्ति। लोग मुझे सर्वज्ञ कहते हैं। सर्वज्ञ का अर्थ होता है जो सब कुछ जानता है। अब देखिए ये विनय है, कहने की शैली है कि मैं सर्वज्ञ हूँ ऐसा नहीं कहा। उसने कहा लोग मुझे सर्वज्ञ कहते हैं, यह विनय को दर्शाता है। तत्किमपि यथेच्छम पृच्छ, तो कुछ तुम भी यथेच्छम इच्छा के अनुसार तुम भी पूछ सकते हो। ततः मुंजः प्राह, तब मुंज को क्या पूछना था? मुंजः प्राह, मुंज ने कहा, क्या कहा? भोजस्य जन्म पत्रिकाम विधेहि। ये भोज जो है, मेरा भतीजा जो है, उसकी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली बना दीजिए। जन्म कुंडली के बारे में तो आप भी जानते होंगे, जिसमें उसके जीवन के बारे में बातें कही जाती हैं कि आगे क्या होने वाला है। तो उसकी जन्म कुंडली बनाने के लिए उस सर्वज्ञ को कहा मुंज ने। विप्रः, अब उस विप्र ने, अभी अभी मैंने बताया कि ब्राह्मण कौन होता था? पढ़ने पढ़ाने वाला। तो विप्र भी उसी का पर्यायवाची है। विप्र होता है जो वेद का अध्ययन करने वाला व्यक्ति विप्र कहलाता था। उस विप्र ने जन्म पत्रिका विधाय, जन्म पत्रिका बना करके उक्तवान कहा। अब क्या कहा ये देखिए, ध्यान देने, बड़े मजेदार बात है। पंचाशत पंच वर्षाणि सप्त मास दिनत्रयम भोजराजेन भोक्तव्यः सगौड़ो दक्षिणापथः। पंचाशत आप जानते होंगे, पंचाशत होता है पचास, और उसमें पांच जोड़ दिया तो कितने हो गए? पचपन। पचपन वर्ष, पंचाशत पंचवर्षानी यानी कितने वर्ष? पचपन वर्ष। सप्त मास, कितने मास? सात महीने। दिनत्रयम कितने दिन? तीन दिन। पचपन वर्ष सात महीने और तीन दिन तक भोजराजेन, भोजराज के द्वारा, यानी राजा तो होगा ही यह, उसके द्वारा सा गौड़ो, गौड़ प्रांत से लेकर के दक्षिणापथ, दक्षिण पर्यंत की जो धरती है उसके द्वारा भोगा जाएगा, अर्थात उत्तर से दक्षिण तक का राजा रहेगा, भोज रहेगा और कितने दिनों तक रहेगा यह भी बतला दिया। अब भोज विषयिणीम इमाम भविष्यवाणीम निशम्य, भोज विषयक यह जो भविष्यवाणी थी इसको निशम्य श्रुत्वा सुन करके, अब यहाँ पर देखिए चूंकि भविष्यवाणी स्त्रीलिंग है इसलिए इसका विशेषण विषयिणी हुआ, तो भोज विषयक इस भविष्यवाणी को सुन करके मुंजः, मुंज क्या हुआ? विच्छाय वदनः अभूत। विच्छायम वदनम यस्य सह विच्छाय वदनः, बिल्कुल मलिन हो गया है मुख जिसका, म्लान हो गया है मुख जिसका, ऐसा हो गया। पचपन वर्ष राजा रहेगा, इसका मतलब मेरे जाने का समय आ गया। तो उसके मन में चिंताएँ आनी शुरू हो गई। ततो राजा ब्राह्मणम संप्रेष्य, तब उस राजा ने ब्राह्मण को भेज करके निशीथे, निशीथ कहते हैं मध्य रात्रि को, मध्य रात्रि में वो शयन पर गया यानी बिस्तर पर गया। आसाध्य में क्या है? आ और सद और ल्यप है। बिस्तर पर जाकर के व्यचिंतयत, वी जमा चिंतयत हो गया व्यचिंतयत, सोचा। यदि राजलक्ष्मी भोज कुमारम गमिष्यति, यदि राज्य लक्ष्मी जो है, यह जो राज्य है, भोज कुमारम गमिष्यति, भोज कुमार के पास चला जाएगा, तदा हम जीवन न मृतः, तदा अहम, तब मैं क्या हो, हो जाऊँगा, जीवन अपि मृतः, जीता हुआ भी मरे के समान होऊँगा। वह बच्चा था तो मैंने पूरे राजा होने का जो सुख था वह भोगा है, लेकिन जैसे ही राज्य लक्ष्मी इसके पास जाएगी तो मैं इससे नीचे हो जाऊँगा, तो मेरा जीना व्यर्थ हो गया। ततश्च, तब क्या किया उसने, ततः च, उसके बाद अभुक्तः, खाना भी नहीं खाया, और सह एकाकी किमपि चिंतयित्वा, अकेले में वह सोचता रहा और कुछ सोच करके बंगाधीश देशाधीश्वरम वत्सराजम समाकारितवान। बंग देश का जो अधीश्वर था, बंगाल कहते हैं बंगदेश को, बंगाल का जो अधीश्वर यानी राजा था वत्सराज, उसको समाकारितवान, उसको बुलवाया। वत्सराजश्च, अब वत्सराज चूंकि उससे छोटा राजा था, प्राचीन काल में बच्चे कई छोटे छोटे राज्य हुआ करते थे और उन पर एक बड़ा राज्य होता था, तो भोजराज की तुलना में वत्सराज छोटा राजा, राजा था। तो वत्सराज ने जब वह आज्ञा सुनी तो धारा नगरी संप्राप्य, कहाँ पर आए, धारा नगरी में पहुंच करके राजानम प्रणिपत्य, राजा को प्रणाम करके उपविष्टः और बैठ गए। राजा च, अब राजा ने क्या किया, सौधम निर्जनम विहाय, अब सौध को, महल को बिल्कुल निर्जन कर दिया, अर्थात अन्य लोगों को उस महल से बाहर भेज दिया। ऐसा करने के बाद वत्सराजम प्राह, वत्सराज को कहा, क्या कहा, त्वया भोजो भुवनेश्वरी विपिने रात्रौ हंतव्यः, त्वया तुम्हारे द्वारा, कर्मवाच्य है, भोजः कौन, भोज, कहाँ पर, भुवनेश्वरी विपिने, भुवनेश्वरी नामक जंगल में, विपिन का अर्थ होता है जंगल, उस जंगल में रात्रि में हंतव्यः, मार डाला जाना चाहिए, तुम्हारे द्वारा मारा जाना चाहिए, तुम उसे मार देना।
वाच्य का अंतर है, यह अंतर आपको स्पष्ट हो गया होगा। लेकिन मार, सिर्फ़ मारोगे ही नहीं, छिन्नम च तस्य शिरः, और उसका जो कटा हुआ सिर है, छिन्नम का अर्थ है कटा हुआ, तस्य शिरः उसके सिर को मत पार्श्वे, मेरे पास मेरे पास लाओगे तो कहाँ, सभा भवन में नहीं, अंतःपुरम आनेतव्यम। अंतःपुर में जो भीतरी हिस्सा होता है महल का, उसे अंतःपुर कहते हैं। अंतःपुर में आनेतव्यम, वहाँ तुम ले आना। एतन निशम्य, ऐसा सुन करके, एतत् जमा निशम्य हो गया, एतन निशम्य, ऐसा सुन करके वत्सराज उत्थाय, वत्सराज क्या हुआ, उठ करके नृपम नत्वा, फिर से राजा को प्रणाम किया, प्रणाम करके प्रावोचत। यहाँ पर भी लुंग लकार है, प्रावोचत का अर्थ है अकथयत, कहा, क्या कहा, यद्यपि देवादेशः प्रमाणम, यद्यपि देव का आदेश, देव कौन, राजा, राजा का जो आदेश है, उसकी आज्ञा है, वह प्रमाण है, अर्थात उसके बाद कुछ कहने को बच नहीं जाता। पुनरपि, पुनः अपि, फिर भी किंचित वक्तु कामोस्मि, किंचित कुछ वक्तु कामः अस्मि, वक्तुम कामयते इति वक्तु कामः, मैं कुछ बोलना चाहता हूँ। सापराधम अपि मे वचः, मेरा वचन यद्यपि अपराध से युक्त है, राजा के सामने मैं कुछ बोल रहा हूँ, आपकी आज्ञा के बाद मैं कुछ बोल रहा हूँ, यह जरूर मेरा अपराध है और इस अपराध को आप क्षमा करेंगे, ऐसा मेरा निवेदन है। देव श्रीमन पुत्र वधो न कदापि हिताय भवति। पुत्र का वध, अरे अपना बेटा हो या चाचा का बेटा हो, भाई का बेटा हो, पुत्र ही तो हुआ, तो पुत्र का वध कभी भी हितकारी नहीं होता है, हितकारी नहीं होता है, फायदे की बात इसमें कहीं नहीं होती, ये कभी भी अच्छा नहीं होता। तो प्यारे बच्चों, ये कहानी और आगे है, लंबी है, लेकिन ये कक्षा की एक सीमा होती है, उसका कालांश निर्धारित होता है। तो आज हम इतनी ही कथा का अंश पढ़ेंगे और इसमें से थोड़ा सा जो हम व्याकरण का अंश है उस पर दृष्टिपात कर लेते हैं। और सबसे पहले हम देखते हैं समास को। बच्चों, आपको समास सबसे ज़्यादा मुश्किल लगती है, तो चलिए उस समास पर ही बात कर लेते हैं। सबसे बड़ा सा शब्द आपको मिला था संप्राप्त राज्य संपत्ति है। अब उसका अगर हम विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा, संप्राप्ता राज्य से संपत्ति ये न सह, प्राप्त हो गई है राज्य की संपत्ति जिसके द्वारा वह, वह कौन था, वह मुंज था। इसी तरह मुख्यामात्यम है, मुख्यम अमात्यम, यानी यहाँ पर कर्मधारय समास हो गया, विशेषण विशेष भाव है। राज्य लक्ष्मी भारः, राज्य लक्ष्म्याः भारः, राजलक्ष्मी का भार षष्ठी तत्पुरुष हो गया। तस्य धारणे समर्थ, राज्य लक्ष्मी भार धारण समर्थ, यानी यहाँ भी तत्पुरुष समास है। तस्य उत्संगे तदुत्संगे, यहाँ भी तत्पुरुष समास है। शास्त्रेषु पारंगतः, शास्त्र पारंगतः, यहाँ तत्पुरुष तो है लेकिन षष्ठी के स्थान पर सप्तमी तत्पुरुष है। और इच्छाम अनतिक्रमी, इच्छा को पार करके यथेच्छम होता है, यह अव्ययी भाव समास है। और विच्छायम वदनम यस्य सह विच्छाय वदना, यहाँ बहुव्रीहि समास हो गया। तो प्यारे बच्चों, मुझे लगता है आपको समास समझ में आया होगा। और इसके साथ आज की कथा तो हम यहीं समाप्त करते हैं, लेकिन अगली कड़ी में हम आगे के हिस्से से आपको परिचित कराएंगे, आगे की कथा से परिचित कराएंगे और बाकी जो व्याकरण के अंश हैं उससे भी परिचित कराएंगे। आज के लिए हम यहीं विदा लेते हैं। आप भी स्वस्थ रहिए और अब अध्ययनशील रहिए। शुभ विदा।